ये कमानीदार तुला है। इस पर हम एक किलोग्राम द्रव्यमान रख देते हैं। अब अगर आप सुई को देखें तो लगभग एक किलोग्राम पर यह रुक जाती है। थोड़ा सा तुला में अशुद्धि भी हो सकती है, लेकिन अगर सही तुला है तो वो एक किलोग्राम बताएगा। आप इससे छोटा बांट लें तो यह 500 ग्राम यानी आधा किलोग्राम। तो आधा किलोग्राम आप रखेंगे तो ये 500 ग्राम के निशान पर इसकी सुई को रुकना चाहिए। तो इसकी सहायता से हम क्या ज्ञान प्राप्त करते हैं वो देखें कि किलोग्राम जो द्रव्यमान का एक मात्रक है तो एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं हम बताएँगे कि जो किलोग्राम है वो अगर ग्राम में विभाजित किया जाए तो एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं। साधारणतया छात्रों को इस बात का ज्ञान नहीं रहता है कि किलोग्राम और ग्राम में क्या संबंध है। उनसे अगर कहा जाए कि 200 ग्राम 250 ग्राम की कोई वस्तु है तो उसको किलोग्राम में कैसे बदलेंगे, या किलोग्राम है तो उसको ग्राम में कैसे बदलेंगे। तो एक पैमाना उनको बताया जाना चाहिए कि एक किला, किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं और वो एक किलोग्राम कितना होता है उसको भी आप किलोग्राम भार को उनके हाथ पर रखकर बताएँ ताकि उनको अंदाज हो कि एक किलोग्राम है कितना। और वो दैनिक जीवन में किसी भी वस्तु को जब देखें और उसको उठाएँ तो उनको अनुमान हो जाए कि अमुक वस्तु का द्रव्यमान कितना है। जब इसका मापन करते हैं तो तुला में जो ये कमानीदार तुला है और जैसे इस प्रकार की तुला है, यह उत्तोलक के सिद्धांत पर है, आघूर्णों के सिद्धांत पर है कि इसमें एक पल्ले पर बांट रखते हैं और दूसरे पर वस्तु और वस्तु को तोलते हैं। तो दोनों ही माध्यम से, चाहे इस कमानीदार तुला से और चाहे इस प्रकार के तुला से जिसमें कि एक ओर भार और दूसरी ओर बांट रखी जाए, उनसे दोनों ही प्रकार से समझा सकते हैं कि द्रव्यमान कितना है।
तो अब आपको हम ये बताते हैं कि किलोग्राम और फिर उससे छोटा आधा किलोग्राम और इससे भी छोटे द्रव्यमान के बाट होते हैं, उनको हम अलग से आपको बताने जा रहे हैं। आप ये देखें कि जो द्रव्यमान नापने के लिए हम अधिकतर प्रयोगशालाओं में इसका उपयोग करते हैं, हमारे रासायनिक पदार्थों के द्रव्यमान इससे ज्ञात किए जाते हैं। तो इसमें कौन-कौन से बाट हैं और उनका मान कितना है, ये आपको हम बताएँगे। अब आप ध्यान से देखें कि सबसे पहले हम एक बाट निकाल रहे हैं, ये। अब इसको अगर हाथ पर रखकर देखें तो अनुभव होगा कि इसका जो द्रव्यमान है वो एक किलोग्राम से कम है, बहुत कम है। आपको मैं बताऊँ कि ये कितना है, यह केवल 100 ग्राम है। तो ऐसे अगर 10 बाट लिए जाएँ तो जाकर के एक किलोग्राम होता है। तो एक किलोग्राम 100 ग्राम के बराबर होता है, ये हम आसानी से समझा सकते हैं। और विद्यार्थी इसको अपने मस्तिष्क में रख सकता है कि एक किलोग्राम एक हजार ग्राम होता है, क्योंकि 100 और 10 टुकड़े तो एक हजार हुआ और एक किलोग्राम। तो अगर हम इस कमानीदार तुला या इस प्रकार के जो दो पल्ले वाले तुले होते हैं, इन पर हम एक ओर एक किलोग्राम रख दें और दूसरी ओर ऐसे 10 टुकड़े रख दें और विद्यार्थी से पूछें कि एक किलोग्राम में कितने ग्राम हैं, पढ़कर बताओ, तो विद्यार्थी तुरंत समझ लेगा कि एक किलोग्राम में एक हजार ग्राम होते हैं। ये बहुत ही साधारण सी चीज है, लेकिन विद्यार्थी अनेक गलतियाँ इसमें करते हैं। अक्सर देखा जाता है कि जब उन्हें किलोग्राम को ग्राम में बदलना होता है तो वो गलतियाँ कर जाते हैं। और जब प्रयोगात्मक रूप में विद्यार्थी ये समझ लेगा कि एक किलोग्राम में एक हजार ग्राम होते हैं, उसने देख भी लिया है प्रयोग करके, तो वो कभी नहीं भूलेगा। अब इसके बाद आप देखें, इससे छोटा अंदाज से देखिए कि कितना हो सकता है यह। यह सौ ग्राम है। इसका ये ठीक आधा है। तो ये पचास ग्राम। तो सौ ग्राम फिर पचास ग्राम। और भी हम आगे बढ़ते हैं और इनको एक श्रेणी से हम रखते जाएँ। आप देखते जाएँ, सौ ग्राम और फिर ये पचास ग्राम। फिर उसके बाद एक और इसमें से बाट निकालते हैं, इसको देखिए। तो सौ ग्राम हो गया, पचास ग्राम, फिर पचास से ये कम है। तो नापने के अनुसार, मतलब जिससे कि आसानी हो, हर प्रकार के भार को हम तौल सकें, तो ऐसी ही गिनती में ये बाट बनाए जाते हैं। तो ये 20 ग्राम है और इसी प्रकार एक 20 ग्राम का एक दूसरा टुकड़ा भी यहाँ रखते हैं। ये देखिए, ये दोनों आपस में बराबर हैं। तो अब आपके सामने 100 ग्राम, 50 ग्राम, 20 ग्राम, फिर 20 ग्राम। अब 20 ग्राम से भी कम बाट देखें कौन सा है। ये आप देखें, ये 10 ग्राम का है। तो अब हो गया 100 ग्राम, 50 ग्राम, फिर 20 ग्राम, 20 ग्राम, फिर 10 ग्राम। अब 10 ग्राम से भी छोटा, ये देखिए, ये 5 ग्राम का। तो 5 ग्राम से भी छोटा देखें। अब आप ये देखें, ये 2 ग्राम। तो आप देख रहे हैं कि किस प्रकार इन बांटों का आकार छोटा होता जाता है। छात्र भी इसमें रुचि लेंगे, समझेंगे कि ग्राम, किलोग्राम और उसके छोटे-छोटे भाग कैसे आते जाते हैं, कौन बड़ा है, कौन छोटा है, आकार में और उसके मान में कैसे संबंध है, स्थापित कर सकता है। अब फिर एक दो ग्राम का टुकड़ा हम और निकालते हैं, ये दो ग्राम, और अब देखें कि आपके सामने आ रहा है एक ग्राम। ये एक ग्राम हो गया। अब ये जैसे एक परिवार के सदस्य जैसे लगते हैं कि सौ ग्राम से शुरू करके एक ग्राम तक हम पहुँच गए। छोटे छोटे टुकड़ों में इसको हमने बना लिया और इन्हीं का उपयोग करके हम अब कम से कम एक ग्राम तक नाप सकते हैं कि आप विद्यार्थियों को इन बातों से परिचय कराएँगे और इनकी उपयोगिता को बताएँगे।